आज जारकर मुक्ती मोचा की किंद्री मासची सुप्रियो भटा च्वारे ने मुक्य मंत्री आबास पर हो रही आपात बैठक कोलेकर कशिश न्यूज से खास बातचीत की बातचीत में उन्होंने कहा कि बीजेपी मजाक कर रही है और अगवर्दास की पार्टी तूट रही है सुप्रिय भटा च्वारे ने ये भी कहा दावा किया कि कई विदायक भाजपा के हमारे साथ हैं हमारे साथ संक्या बले और हेमंत का विकल्प सिर्फ हेमंत ही है जहर्खन मुक्तिमोर्चा हो या कांग्रेस हो या रास्त्रिय जनता दल सभी विदायकों की यहां मुख्यमंतरी आवास में आपात बैठग हो रही है बैठक के संदर्व में हमारे साथ धारखन, मुंक्ति मोर्चा के केंद्रिये, महा सचिव, सुप्रियो, भटाचारिया है सर बैठक हो रही है, राजभुवन से कुछ सूचना मिली कोई सूचना नहीं अचा बैठक जो हो रही है इसके संदर्व में क्या कही अब पूरी तरह से तयार हैं भारतिये जन्ता पार्टी के तरफ से जिस तरह से कयास लगाए जा रहे थे सुबह से ही एक ट्वेट दिपक प्रकास के तरफ से किया गया था जो दो पहर के बाद दिलीट कर दिया गया वो ट्वेट साइद आपने वे सवाल उठाये तो दिखिए ये लोग राजितिक तोर पर वाचाल भी है और दिमाग में अब इनके कुछ है नहीं धाई साल तक लोगों ने देखा है जो शाशन चल रहा है हर चाहे यहां के पुलिस कर्मी हो चाहे यहां के आम लोग हो एक विपक्ष होने के नाते जो है हमने सवाल उठाया था और आज हमारे साथ किंद्रिये महा सची सुप्रियों भटाचारिया थे उन्हों ने कहा कि रगबर जी की पाटी जो है टूट रही है और दावा भी कर रहे है कि कई भाजपा के विधायक जो है वो जार्खन मुक्ति मोर्चा के समर्थन में है हलाकि देखना होगा आपात बैठक हो रही है इसमें क्या कुछ निकल कर सामने आता है अपने सयोगी प्रदीप सिन्हा के साथ मैं रूची सर्मा कसिस निउच राची